नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. फरवरी मार्च 2022 देवगुरु बृहस्पति, शनिदेव और सूर्य मिलकर क्या मचाएंगे धमाल, तो चलिए जानते हैं विस्तार से। और यह प्रेडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है, वीडियो के अंत तक बने रहिए। देखिए, देवगुरु बृहस्पति और पंचम भाव में शनिदेव की एकादश और द्वितीय भाव पर दृष्टि, साथ ही पंचम भाव में सूर्य, बुध और शनिदेव की युति आपके जीवन में बहुत बड़ा बदलाव लेकर आएगा। तो सबसे पहले हम करियर की बात करते हैं। कन्या वालों, आपके लिए समय बहुत अच्छा है क्योंकि छठे भाव में देवगुरु की दसम भाव पर दृष्टि है। अब ऐसे में क्या होगा, कार्य क्षेत्र में सफलता भर भर कर मिलेगी। जॉब करते हैं तो आपका अधिकार बढ़ेगा, पद प्रतिष्ठा बढ़ेगा, हो सकता है आपका प्रमोशन हो जाए। हालांकि थोड़ी चुनौतियां तो है, पर भाग्य का साथ मिलेगा, पर मेहनत भी करवाएगा। बने हुए कार्य बिगड़ ना जाए, रुकावट ना आ जाए, इसलिए सब पर नजरें भी बनाए रखना है, सावधान भी रखना है, क्योंकि किसी पर भी आंखें बंद कर भरोसा नहीं कर सकते। और जरा संभल कर रहिए तो मेहनत का फल आपको जरूर मिलेगा। जो व्यापारी हैं उनके लिए दसम भाव के स्वामी बुध के पंचम भाव में बैठने से व्यापार आपका बस जैसे चलता है चलता रहेगा, विशेष लाभ या हानि वो नहीं होगा। और कारोबार के विस्तार के लिए अगर आप नई योजना बनाना चाहते हैं तो अभी रुक जाए, और अगर आप प्रयास करें तो विदेश जाने का, विदेश से धन कमाने का, विदेशी वस्तु से लाभ प्राप्त करने का अवसर भी मिल रहा है। धन की बात करें तो मध्यम है क्योंकि पंचम भाव के शनिदेव की एकादश और द्वितीय भाव पर दृष्टि रहेगी। अब कन्या वालों, ये समय आपके लिए तो सर्वोत्तम है क्योंकि छठे भाव में उपस्थित बृहस्पति की द्वादश भाव पर दृष्टि होने से थोड़ा खर्चा बढ़ेगा और बुध की दृष्टि एकादश भाव पे होने से आपकी परियोजनाओं में सफलता मिलेगी। यानी बिजनेस में लाभ होगा पर खर्चे भी होंगे। हालांकि आपको कार्य क्षेत्र में थोड़ा वक्त भी ज़्यादा देना पड़ेगा, कामयाबी भी है और आर्थिक मजबूती भी बढ़ेगी। शत्रु विरोधी आपसे परास्त रहेंगे। लेकिन हम अगर स्वास्थ्य की बात करें तो छठे भाव में देवगुरु के होने से छोटी मोटी समस्या है स्वास्थ्य को लेकर, इसलिए आपको खासकर खान पान का, पेट का ख्याल रखना चाहिए। अपनी लाइफ स्टाइल को थोड़ा सा और अच्छा करें। और छठे भाव के स्वामी देव, यहाँ पर शनिदेव जो हैं वो पंचम भाव में हैं, तो यकीनन आपका सेहत, वो आपका सेहत बढ़िया रखने में आपकी मदद करेंगे। और सूर्यदेव भी छठे भाव में बैठकर आपके स्वास्थ्य को बढ़िया करेंगे। तो पौष्टिक भोजन लें और थोड़ा सा देवगुरु जो पेट की समस्या दे रहे हैं तो तला भुना हुआ कम खाएं, तो सूर्य और शनि दोनों मिलकर आपका स्वास्थ्य को जरूर दुरुस्त करेंगे। बात करते हैं आपके प्रेम और वैवाहिक जीवन की।
तो आपके लव लाइफ में थोड़ी सी चुनौतियाँ दिखती है, क्योंकि सूर्य बुध शनि का पंचम भाव में होने से लव लाइफ में अनचाही परेशानियाँ दिखती है। हो सकता है आप जो एक दूसरे पर भरोसा करते हैं ना, वो भरोसा किसी गलतफहमी के कारण कमज़ोर पड़ जाए, कहीं रिश्ता टूट ना जाए। अगर आप किसी को प्यार का इजहार करना चाहते हैं तो ये वक्त बढ़िया नहीं है, अभी मत कीजिएगा। और इस समय क्रोध, उत्तेजना में कोई भी कदम मत उठाएं, वाणी पर कंट्रोल रखें। अगर आप रिश्ता बचाना चाहते हैं तो बहुत संयम से साथ रहना होगा। और पंचम भाव के स्वामी शनिदेव के पंचम भाव में होने से थोड़ा सा यहाँ बदलाव हो रहा है। हालांकि लव आपका बात को समझने का प्रयास करेगा, आप ईमानदारी से रिश्तों को समझिए, परखिए और उसको समय दीजिए। पारिवारिक जीवन की बात करें तो थोड़ा सा उथल पुथल है, क्योंकि दूसरे भाव के स्वामी शुक्रदेव के चतुर्थ भाव में मंगल के साथ होने से पारिवारिक जीवन में तनाव है। यहाँ पर मांगलिक दोष भी बनाए मंगल बैठा है। तो चौथा भाव के स्वामी बृहस्पति के छठे भाव में होने से घर परिवार में छोटे मोटे टेंशन चल रहे हैं। किसी संपत्ति प्रॉपर्टी को लेकर थोड़ी चिंताएं हैं और धन से जुड़े किसी मुद्दे पर विवाद भी थोड़ा बढ़ा हुआ है। हालांकि धन के अधिकार को लेकर भाई बहन के बीच थोड़ा सा किसी बात को लेकर टेंशन है, पर फिर भी घर के बड़े बुजुर्गों का आशीर्वाद आपके साथ है। बस अपने क्रोध पर कंट्रोल रखें और अपने घर के लोगों के साथ अपना व्यवहार थोड़ा सा और बेहतर करें। तो सूर्य जैसे ही राशि परिवर्तन करेंगे वैसे ही स्थितियां बहुत हद तक आपके पक्ष में आएगा। छोटे भाई बहनों का सपोर्ट मिलेगा, धन आएगा। दाम्पत्य जीवन में सहयोग की भाव रहेगी। बस वाणी पर कंट्रोल अगर रख लें तो तमाम परेशानियों से आप बच जाएंगे। क्या करें? माँ दुर्गा को नियमित रूप से दो लौंग अर्पित करें और संभव हो तो आप अपने राशि के स्वामी को थोड़ा बल दें। आप इसमें पन्ना पहन सकते हैं, गाय को हरा चारा भी खिला सकते हैं, उससे भी आपको लाभ होगा। पर दूसरी तरफ जो विद्यार्थी हैं, कोई ठोस निर्णय लेंगे किस क्षेत्र में आगे बढ़ना है। भविष्य को लेकर रणनीति बनाने का कार्य भी आप इस फरवरी के महीने में करेंगे। दोस्तों का, टीचर का, सीनियर का, सबका साथ मिलेगा। अगर सरकारी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो अच्छे अवसर भी मिलेंगे। तो यहाँ पर देखिए, थोड़ा सा स्वास्थ्य का ख्याल रखना है आपको और आपका शुभ रंग रहेगा इस महीने में केसरिया, फरवरी के महीने में। अब बात करेंगे मार्च के महीने में क्या होगा बड़ा बदलाव। तो मार्च के महीने में घर परिवार के तमाम दायित्वों को अकेले ही आप अपने ऊपर उठाकर आगे बढ़ाएंगे। सब कोई आपकी प्रशंसा करेगा, मन आनंदित है, माता पिता का आशीर्वाद है और हो सकता है कुछ विरोध भी हो, लेकिन फिर भी पॉजिटिव है। जो व्यापारी हैं उनके लिए लाभ भी है तो थोड़ा बहुत घाटा भी है, तो ओवर कॉन्फिडेंस में मत आइए और ज़रूरत से ज़्यादा उधार मत दीजिए। तो कुल मिलाकर आपका लाभ का परसेंटेज ज़्यादा है। हाँ, इस समय संयम और धैर्य से काम लेने की आवश्यकता पड़ेगी। जॉब करते हैं तो उसमें आराम भी मिलेगा। आप ज़्यादातर समय अपनी रुचि के कार्यों को करेंगे और जो भविष्य की दृष्टि से आपको लाभ भी देगा। पर अगर हम आप विद्यार्थियों की बात करें तो थोड़ा सा संभल कर चलिए, क्योंकि आपका सरल जो स्वभाव है ना, आपके मित्र आपसे लाभ उठाएंगे और कहीं आप इधर उधर की भटकाव में पड़कर कहीं अपने ही करियर से फोकस न कर लें, जो हटा लें, क्योंकि जो आपका लक्ष्य है उससे आपको नहीं हटना है। और अगर आप स्कूल कॉलेज में हैं तो मेहनत थोड़ा और कीजिए और जो भी करते हैं किसी और को उसका क्रेडिट लेने मत दीजिए, क्योंकि मित्र आपकी क्रेडिट को चुराएंगे, इसका पहले से ही आपको सावधान रहना होगा। हालांकि अगर आप माता-पिता के साथ रहकर पढ़ाई करते हैं तो यकीन मानिए आपके बहुत बड़ा यहाँ पर सपोर्ट है। हाँ, अगर आप कला संगीत वगैरह में जाना चाहते हैं या जा रहे हैं तो आपके लिए ये वक्त उत्तम है। पर जो मार्च का महीना में अगर हम लव की बात करें तो बहुत अच्छा नहीं है, क्योंकि छोटे-मोटे टेंशन है। तो ऐसे में रिश्तों को संभाल के आगे बढ़ाएं। समाज परिवार में कहीं कोई बेइज्जती ना हो जाए, कलंक ना लग जाए, इसका भी ध्यान रखें। अगर आप सिंगल हैं तो किसी के ऊपर दिल आ सकता है, उन्हें दिल की बातें बता सकते हैं। स्वास्थ्य की बात रख करें तो इसमें कोई खास समस्या नहीं है, लेकिन चोट चपेट से आपको बचने की आवश्यकता होगी, क्योंकि चोट चपेट लगने की संभावना बनी हुई है। तो कुल मिलाकर एवरेज है। फिलहाल विदा लेते हैं। हर हर महादेव। धन्यवाद।